नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती संस्कृति pcs प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि जानते हैं, हम लोग bihar के आगामी bpsc के प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए current affairs का रिवीजन कर रहे हैं पूरे एक साल का, और आज हम लेक्चर नंबर अड़तीस तक पहुंच चुके हैं। अगर पिछला लेक्चर आपने नहीं देखा है वन टू थर्टी सेवन तक, तो प्लेलिस्ट में जाइए, सभी देख लीजिए। प्रत्येक दिन हम लोग दस टॉपिक current affairs का लाते हैं, उससे दस क्वेश्चन तैयार करते हैं। तो आपको शाम के छह बजे प्रत्येक दिन आ जाना है ताकि दस क्वेश्चन आपका तैयार हो जाए, दस टॉपिक एक दिन में current affairs का आपका तैयार हो जाए। ठीक है, आपके लिए एक यहाँ पर ऑफर भी है। जैसा कि आप जानते हैं आज हिंदी दिवस है, तो आप सभी को हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। हिंदी दिवस के अवसर पर संस्कृति आई ए एस विभिन्न कोर्सेज पर पचहत्तर परसेंट तक का डिस्काउंट दे रही है। ध्यान देने की बात है कि यह ऑफर तेरह से सोलह सितंबर तक के लिए ही वैलिड है, सभी online live pen drive test series और डी एल पी कोर्सेज पर। यहां पर आपको यू पी एस सी के कोर्सेज दिख रहे हैं, यहां पर आपको pcs के कोर्सेज दिख रहे हैं। ध्यान दीजिए, यहां पर bpsc के फाउंडेशन कोर्स की भी चर्चा की गई है। फाउंडेशन कोर्स का तात्पर्य है प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही सेगमेंट पूरी तरह से आपको तैयार कराया जाएगा। इस विषय में विशेष जानकारी के लिए यहां पर कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है nine triple five one two four one two four, या फिर संस्कृति I S dot com पर विजिट करके आप विस्तृत जानकारी ले सकते हैं और अपने मनचाहे कोर्स में नामांकन करा सकते हैं। फिर से बता दूं कि तेरह से सोलह सितंबर तक ही यह वैलिड है। चलिए अब सीधे आज के पहले टॉपिक पर चलते हैं, पहले प्रश्न के साथ। निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय में स्वचालित मौसम स्टेशन की स्थापना की गई है? ध्यान दीजिए, स्वचालित मौसम स्टेशन की बात की गई है और एक यूनिवर्सिटी में इसकी स्थापना की गई है, यह आपसे पूछा गया है। देखिए यहाँ पर चार विकल्प आपको दिया गया है। ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय दरभंगा में भारतीय मौसम विज्ञान विभाग यानी कि पटना के सहयोग से स्वचालित मौसम स्टेशन की स्थापना की गई। तो यहाँ पर जवाब तो आपको मिल गया, ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय। इसको शॉर्ट में लिखा जा सकता है एल एन एम यू। जो लोग दरभंगा, मधुबनी, समस्तीपुर इस क्षेत्र के होंगे, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय, वो इस यूनिवर्सिटी के विषय में जानते होंगे। मिथिला का बहुत ही प्रसिद्ध है जो है यह विश्वविद्यालय रहा है बहुत, और दरभंगा महाराज के द्वारा ही उनके जो दरबार है उसमें ये चलाया जाता है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है, आप इसको ध्यान में रखिएगा। एक बात ध्यान जो रखना है कि यह यूनिवर्सिटी जो है वह दरभंगा में स्थित तो है, ध्यान दीजिएगा क्या कहने जा रहा हूं, उस बात पे गौर कीजिएगा। यह यूनिवर्सिटी दरभंगा में है, लेकिन यहाँ जो आपसे पूछा गया है स्वचालित मौसम स्टेशन, इसकी स्थापना भी यही हुई है, लेकिन सहयोग किसके द्वारा हुआ है? तो भारतीय मौसम विज्ञान विभाग। और भारतीय मौसम विज्ञान विभाग कहाँ है? तो पटना। तो गलती से भी अगर विकल्प में ये दे दे दरभंगा उसका लोकेशन, तो ऐसा नहीं कि भावुक होकर के टिक लगा देना है, नहीं। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग पटना के सहयोग से L N M U campus में इसकी स्थापना की गई है। मामला समझ में आया? अब इससे क्या होगा, तो जो भी विद्यार्थी होंगे या अनुसंधानकर्ता होंगे उनको मौसम के विषय में इन सब चीजों को समझने में मदद मिलेगा। मामला समझ में आ गया, आपको जवाब भी मिल गया। दूसरे टॉपिक पर चले। आज का दूसरा टॉपिक क्या है? निम्नलिखित में से कहां दक्षिण एशियाई पुरातत्व समिति सोसा के आठवें अंतर्राष्ट्रीय महासम्मेलन का आयोजन किया गया? दक्षिण एशियाई पुरातत्व समिति सोसा, हो सकता है ये फुल फॉर्म ना पूछ करके आपसे केवल ये पूछा जा सके, तो इसको ध्यान रखिएगा। आठवें अंतर्राष्ट्रीय महासम्मेलन के आयोजन के विषय में आपसे पूछा गया है, यहाँ पर विकल्प दिया गया है। देखिए, bihar संग्रहालय और कला संस्कृति एवं युवा विभाग के पुरातत्व निदेशालय की ओर से दक्षिण एशियाई पुरातत्व समिति यानी कि सोसा के आठवें अंतर्राष्ट्रीय महासम्मेलन का उद्घाटन ज्ञान भवन में हुआ। तो यहां पर जो जवाब है वह ज्ञान भवन पटना। अगर ऐसा कर दे कि आपसे ज्ञान भवन ना पूछा जाए, पटना ही विकल्प में रहे, हालांकि ये भी पटना है, तो अगर मान लीजिए अलग अलग शहर दे दे तब भी पटना के साथ आपको जाना है, और पटना में अलग अलग सभागार दे तो ज्ञान भवन के साथ जाना है। लेकिन यहाँ यह भी आपसे पूछा जा सकता है कि किसके द्वारा, तो bihar संग्रहालय और कला संस्कृति एवं युवा विभाग के पुरातत्व निदेशालय की ओर से यह किया गया दक्षिण एशियाई पुरातत्व समिति यानी कि सोसा के अंतर आठवें अंतर्राष्ट्रीय महासम्मेलन का आयोजन। तो जवाब आपका बी हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न पर। बावनवें national senior men's handball championship दो हज़ार चौबीस का खिताब दिल्ली को हराकर किस राज्य ने अपने नाम किया? ठीक है, यह बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। क्यों ऐसा मैं कह रहा हूं? क्योंकि इसमें अगर आप देखेंगे तो यहां पर पूछा गया है किस राज्य ने, ठीक है। और एक बात देखिए कि यह टॉपिक जो है स्पोर्ट्स से संबंधित है। bihar में ऐसा हो ही नहीं सकता कि किसी भी वर्ष अगर आप पीवाईक्यू को देखेंगे तो स्पोर्ट्स से प्रश्न ना पूछा गया हो, इसीलिए इसको बहुत ध्यान से देखिए। और उसमें भी सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें जो पूछा गया है किस राज्य ने अपने नाम किया, तो उसका जवाब bihar ही है, यानी कि bihar ने दिल्ली को हराकर यह खिताब जीता है, इसीलिए यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया। तो bihar का जहां नाम हुआ है, bihar ने प्रतिष्ठा कमाया है, उस पर ज्यादा प्रश्न आ सकते हैं। देखिए, यह प्रतियोगिता जो है bihar के एक डिस्ट्रिक्ट है, उसका नाम है बेगूसराय।
ठीक है, तो bihar के बेगूसराय में इसका आयोजन हुआ था, इस डिस्ट्रिक्ट में। यह भी लोकेशन आपसे पूछा जा सकता है। इसमें क्या हुआ कि bihar ने दिल्ली को हरा दिया था और फिर खिताब जीता था, इसलिए बहुत चर्चा में ये रहा। ठीक है, तो इसका जवाब ध्यान रखिएगा। चौथे प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस महिला पहलवान ने नोएडा में आयोजित नेशनल रेसलिंग चैंपियनशिप दो हज़ार चौबीस में कांस्य पदक हासिल किया था? आपको ध्यान रखना है, पूछा गया है महिला पहलवान का नाम आपसे, निशा चौधरी, प्रीति कुमारी, रवीना खातून या फिर ममता सिंह। देखिए, नोएडा में जो आयोजित नेशनल रेसलिंग चैंपियनशिप दो हज़ार चौबीस हुआ था उसमें bihar की ही एक बेटी रही थी, bihar की ही एक महिला पहलवान जिनका नाम जो है प्रीति कुमारी। तो प्रीति कुमारी यहाँ विकल्प में दिया हुआ ही है, तो लिखने की अलग से आवश्यकता नहीं, बी विकल्प हो जाएगा। अब कुछ बातें इससे संबंधित पूछा जा सकता है, जैसा कि मैंने आपसे पूछा कि प्रीति कुमारी कहाँ की रहने वाली हैं, तो bihar. तो पहला चीज तो bihar हो गया कि आपने जवाब दे दिया कि जी bihar हो गया। उसके अलावा आपसे यह भी तो पूछा जा सकता है कि किस डिस्ट्रिक्ट, तो यह सहरसा डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली है। इसके अलावा एक चीज और पूछा जा सकता है आपको, अभी विनेश फोगाट वाला मामला याद था कि इतने केजी वाला होता है ना कि रेसलिंग में इतने केजी भार वर्ग में ऐसा कहा जाता है, तो उसमें वेट बढ़ जाता है, तो वो अभी फाइनल नहीं खेल पाई थी पेरिस ओलंपिक का, ध्यान है ना आपको। तो इसमें जो है प्रीति कुमारी कितने केजी भार वर्ग में कांस्य पदक जीती हैं, ये अब इंपॉर्टेंट हो गया है। इसलिए देखिए आपको यह समझना होगा एज ए यू पी एस सी और B P S C aspirant, civil services aspirant की टॉपिक क्या महत्वपूर्ण है, वहां से क्या पूछा जा सकता है। अब जो है रेसलिंग तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन उसमें भी महिला पहलवान हो जाए तो ज्यादा उसको पढ़िए, उसमें भी bihar देने जा रहे हैं और bihar की कोई पहलवान है तो ज्यादा उस पर ध्यान दीजिए, और उसमें भी उस पॉइंट पर ज्यादा ध्यान दीजिए जब केजी भार वर्ग की बात की जाए। तो इन्होंने जो जीता है वह पचपन केजी वाले मामले में, पचपन केजी भार वर्ग, तो ये ध्यान रखिएगा। अलग से ये पॉइंट बता दिया हूं ताकि यहां पर आपकी नजर रहनी चाहिए। bihar से रिलेटेड है और स्पोर्ट्स से है तो ज्यादा महत्वपूर्ण है ये। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। bihar के किस जिले के झंझारपुर में स्वर्णिम मिथिला समिट दो हज़ार चौबीस का आयोजन किया गया? यहां पर चार विकल्प आपको दिया गया है, ध्यान से सबसे पहले समझ लीजिए। ये जो मिथिला समिट दो हज़ार चौबीस हुआ है बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा है और उत्तर bihar यानी कि पूरा जो मिथिला का हिस्सा है उसके लिए ये समर्पित रहा है। इसको लेकर के बहुत चर्चा bihar में रहा है, इसीलिए इसका बहुत ध्यान से तैयार कर लीजिएगा। ये बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप लोग लगातार कह रहे थे कि सर current affairs में आपने ओवरऑल इंडिया का तो करा दिया, लेकिन bihar के टॉपिक को ज्यादा शामिल करके लाइए, तो आप देखेंगे हमारे अब जो लेक्चर होते हैं आप लोग के सुझाव को माना गया है और bihar से संबंधित ज्यादा प्रश्न जो है current affairs में हम रख रहे हैं ताकि अब आपका ये भी तैयार हो जाए। ठीक है, तो यहां पर झंझारपुर को लेकर के बातें किया गया है। जो लोग भी bihar के रहने वाले हैं आप जानते हैं झंझारपुर का जो लोकेशन है वह उत्तर bihar में पड़ता है। उत्तर bihar में भी देखेंगे तो एकदम नेपाल बॉर्डर की तरफ पर जाएगा और वहां पर एक कमिश्नरी है, जिस कमिश्नरी का नाम क्या है, दरभंगा, ठीक है। और उस कमिश्नरी में तीन डिस्ट्रिक्ट पर जाते हैं, तो एक डिस्ट्रिक्ट तो दरभंगा खुद है, दूसरा जो है वह कौन सा है, समस्तीपुर है, ठीक है। इसके अलावा तीसरा कौन सा है, मधुबनी। और ये जो झंझारपुर है, ये जो झंझारपुर है ये मधुबनी में ही है, और स्वर्णिम मिथिला समिट जो है वह यही हुआ, यानी कि स्वर्णिम मिथिला समिट जो है मधुबनी में हुआ। ये मामला लोकेशन समझ में आ गया, तो इसका जवाब आपने यहाँ पर ढूंढ लिया। अब देखिए यहाँ पर जो झंझारपुर में एक हाट बनाया गया, जो लोग भी वहां के हैं इस विषय को जानते हैं, उसका नाम क्या दिया गया है, मिथिला हाट। अगर अभी तक घूमने नहीं गए हैं मिथिला हाट तो जाकर के झंझारपुर में जरूर घूम लीजिए, बहुत अच्छा बनाया गया है। इस समिट में तीर तीन दर्जन से अधिक जो है बिजनेसमैन आए थे। इसके अलावा जो मिथिला का क्षेत्र है उसमें जो ब्यूरोक्रेट्स रहे, आप कहते हैं कि bihar में बहुत ज्यादा आई ए एस I P S बनते हैं, तो इसमें मिथिला क्षेत्र का बड़ा योगदान माना जाता है कि उधर से बहुत सारे आई ए एस I P S आते हैं। तो वहां के जो ब्यूरोक्रेट्स रहे हैं, जो कि रिटायर रहे हैं, अभी वाले हैं, ये सब भी उसमें जाकर के शामिल हुए थे। इसका उद्देश्य क्या है, तो शब्द में ही छुपा है, स्वर्णिम मिथिला समिट, यानी कि मिथिला के भविष्य को कैसे बेहतर किया जाए इसके लिए काम किया जाना। तो इसमें अब देखिए यहां पर आपसे एक चीज पूछा जा सकता है कि मंत्रालय बता दीजिए, तो आपको ध्यान रखना है कि इसका उद्घाटन जो रहा तो इसमें उद्योग सह पर्यटन मंत्री कौन है अभी bihar के, नीतीश मिश्रा, ठीक है। अगर नाम भूल जाए तो नीतीश कुमार मुख्यमंत्री का ध्यान नाम रखना है ध्यान में और मिश्रा लगा देना है। तो नीतीश मिश्रा क्या है, इसमें उद्योग सह पर्यटन मंत्री अभी bihar के हैं, और एक सांसद हैं संजय झा। तो संयुक्त रूप से इन्होंने इसका उद्घाटन किया। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखना है। पांचवें प्रश्न का दूसरा विकल्प, निम्नलिखित में से bihar के कितने लोगों को भारत रत्न मिल चुका है, आपसे पूछा गया है। आप पूछेंगे कि सर ये कितना इंपॉर्टेंट है, मैं कहूंगा इस पर फोर स्टार लगा के रख लीजिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पोर्शन है। क्यों ऐसा मैं कह रहा हूं, चूंकि bihar के जो जननायक कहे गए कर्पूरी ठाकुर साहब, उनको भारत रत्न से सम्मानित हाल ही में किया गया, इसीलिए ये टॉपिक चर्चा में आ गया। अब भारत रत्न से संबंधित कुछ बातें समझ लीजिए। भारत का ये सर्वोच्च नागरिक सम्मान की कहा जाता है। नागरिक सम्मान कहने का तात्पर्य है, मैं मिलिट्री वाले के सम्मान की बात नहीं कर रहा हूँ, वीर चक्र परमवीर चक्र उसकी बात हम नहीं कर रहे हैं। नागरिक सम्मान का मतलब क्या होता है ना, वो किसी को भी मिल सकता है, लेकिन जब आप मिलिट्री की बात करेंगे तो उसमें किसी सेना के जवान को या अफसर को ही मिल सकता है। तो इसमें एक हायरार्की भी है। चार तरह के नागरिक सम्मान होते हैं। सबसे पहले भारत रत्न का नंबर आता है, उसके बाद दूसरे स्थान पर पद्म विभूषण का नंबर आता है, तीसरे स्थान पर पद्म भूषण होता है और चौथे नंबर पर पद्मश्री होता है। तो ये हायरार्की भी आपको ध्यान में रखना है, आपसे पूछा जा सकता है। अब यहाँ पर आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से bihar के कितने लोगों को भारत रत्न अभी तक मिला है। देखिए इसका सही जवाब यहाँ लिखा हुआ है कि अभी तक जो है चार लोगों को भारत रत्न दिया गया है जो कि bihar से संबंधित है। लेकिन अब आपके मन में एक बात आ रहा होगा कि सर आपने जब चार बोल ही दिया है तो थोड़ा सा कष्ट आप ही कर लो और हमें चारों का नाम भी बता दो तो हमें क्या होगा कि ज्यादा माथा पच्ची नहीं करना होगा, ज्यादा चीजें सर्च नहीं करना होगा। चलिए मैं बता ही देता हूं। पहला नाम जो है राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद जो है ये भारत के, स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति भी रहे। bihar के जीरादेई से संबंधित गांव से, जीरादेई गांव से, तो काफी प्रतिष्ठित और विद्वान व्यक्ति ये माने जाते थे। तो सबसे पहले भारत रत्न इन्हें दिया गया। ध्यान रखना है इनका एक उपनाम भी होता था, भारत रत्न तो दिया गया लेकिन इन्हें देश रत्न भी कहा जाता था, ठीक है। तो देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इनका पूरा नाम बोला जाता है सम्मान से। उसके बाद दूसरे जो हैं उनको कौन नहीं जानता, जे पी के नाम से फेमस हैं, दूसरे गांधी भी कहे जाते रहे, जयप्रकाश नारायण, महान स्वतंत्रता सेनानी। इमरजेंसी में जब इंदिरा गांधी जी इमरजेंसी लगा दिए थे तो यही छात्र नेतृत्व कर रहे थे पटना के ऐतिहासिक गांधी मैदान से, और फिर दिल्ली के रामलीला मैदान भी आए थे। तो जे पी जो है इनको भारत रत्न मिला। अब तीसरे नाम की चर्चा करते हैं। तीसरे नाम जो है बड़ी प्रसिद्धि कमाई, bihar को बहुत प्रतिष्ठा दिलाया, मशहूर शहनाई वादक जो है उस्ताद बिस्मिल्लाह खान। तो उस्ताद बिस्मिल्लाह खान के नाम को भी आपको ध्यान में रखना है। और चौथा जो मैंने चर्चा किया ही कि जननायक कर्पूरी ठाकुर की बात हमने की, ठीक है। तो इस तरह से ये चार नाम आपको ध्यान में रखना है। कर्पूरी ठाकुर साहब को मरणोपरांत दिया गया, तो जाहिर सी बात है ये पुरस्कार लेने जा नहीं सकते, तो इनके बेटे गए थे पुरस्कार लेने, ठीक है। इतनी चीजें जो मैंने बताया है भारत रत्न के विषय में, ये भी जानिएगा। भारत रत्न में क्या अवार्ड वगैरह मिलता है ये सब आप मुझे जरा कमेंट में बताइए कि कितना रुपया वगैरह मिलता है, ये चीजें आप मुझे बताएंगे, क्या सुविधा वगैरह, ठीक है। साथ में टॉपिक पर आ जाए। तैंतीसवीं राष्ट्रीय सब जूनियर कबड्डी चैंपियनशिप की मेजबानी किस शहर ने की? स्पोर्ट्स से संबंधित है तो ध्यान देना है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पटना, मधुबनी, बेगूसराय और दरभंगा, ये चार विकल्प यहां पर आपको दिख रहा है। देखिए तैंतीसवीं राष्ट्रीय सब जूनियर कबड्डी चैंपियनशिप का आयोजन जो है पटना में हुआ, लेकिन पटना में कब? तो तीन अप्रैल दो हज़ार चौबीस को। अब उसमें भी खेल परिसर जो है वो पूछा जा सकता है। तो पटना में एक जगह है पाटलिपुत्र खेल परिसर, ध्यान देना है इस चीज को, ये आपसे पूछा जा सकता है। ये कहां पर है? bihar की राजधानी पटना शहर में। यही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। जवाब तो ए है ही, लेकिन इसके अलावा ये सारी चीजें आपको पता होना चाहिए। और अगर आपसे तारीख पूछ दे तो तीन अप्रैल दो हज़ार चौबीस भी आपके जुबान पर रहना चाहिए। ये दो बातें हो गई। देखिए फाइनल मुकाबले में इसमें दो टीमें क्या, bihar नहीं है इसमें, तो ध्यान रखना है। फाइनल मुकाबले में हरियाणा और राजस्थान था, तो राजस्थान उपविजेता और हरियाणा ने खिताब जीता था, है ना।
ये भी ध्यान रखिएगा। हरियाणा ने किसको हरा दिया? राजस्थान ने। हरियाणा ने राजस्थान को हराकर खिताब जीता। तो इतनी चीजें आपके पास फैक्ट होना चाहिए, इससे काम चल जाएगा। चलिए अब पांचवें टॉपिक पर आते हैं। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने अप्रैल दो हज़ार चार से bihar और झारखंड के मनरेगा मजदूरों के लिए दैनिक मजदूरी कितनी निर्धारित की है? केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के विषय में कहा जा रहा है मनरेगा, ठीक है, यानी कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना। तो इसमें एक शब्द है मनरेगा में, वह है ग्रामीण, ठीक है। तो ग्रामीण क्षेत्र में एक तरह से रोजगार देने के लिए इसे एक बेहतर योजना माना जाता है। कोरोना के दौरान इसी ने लोगों की ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बचा करके रखा था, ठीक है। इसके तहत अब श्रमिकों को दो सौ पैंतालीस रुपये प्रतिदिन के हिसाब से मजदूरी मिलेगा। कितना रुपया मिलेगा? दो सौ पैंतालीस रुपया पर डे, ये आपको ध्यान देना है। अब देखिए बढ़ी हुई दर कब से मिलेगा, तो एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस से लागू हो गया। इससे पहले जो मनरेगा मजदूर थे उनको प्रतिदिन कितना रुपया मिलता था? दो सौ अट्ठाईस रुपया पर डे, ठीक है। तो अब ये राशि बढ़कर के मिलेगा। इस तहत अगर देखें तो आप मनरेगा मजदूरों की जो दैनिक राशि है उसमें सत्रह रुपया की बढ़ोतरी हुई है। तो अगर पूछ ले कितने रुपया की बढ़ोतरी, तो यह भी आपको ध्यान में रहना चाहिए कि सत्रह रुपया की बढ़ोतरी हुई है। तो जवाब इसका क्या हो जाएगा? देखिए डी में लिखा हुआ है ना, दो सौ पैंतालीस रुपया प्रत्येक दिन। bihar और झारखंड केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय, सारा चीज ध्यान रखना है। दैनिक मजदूरी है, जिस दिन काम करने गए पैसा ले लीजिए, ठीक है, मनरेगा के संदर्भ में। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार भारत के सत्रह राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों के है ना दो सौ पैंसठ जिलों में वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में सबसे ज्यादा बाल विवाह किस राज्य में रोके गए हैं? ये नहीं सीधा पढ़ लेना है बाल विवाह हुए हैं, बाल विवाह रोके गए हैं। बार बार हम लोग कहते हैं कि पुछल्ले शब्द पर ध्यान दीजिए, प्रश्न का पुछल्ला शब्द बहुत कुछ बताता है। यहाँ पर चार विकल्प है, लेकिन देखिए सोशल जस्टिस से ये मुद्दा आता है, मेंस में आपके लिए एक टॉपिक भी होगा सोशल जस्टिस। तो सोशल जस्टिस से ऐसे मुद्दे आते हैं तो ध्यान रखना है, और bihar ही इसका जवाब है। सबसे ज्यादा बाल विवाह यहीं रोके गए हैं, इसलिए सही जवाब है bihar. बढ़िया काम करता हुआ नजर आया है। देखिए वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के में भारत के सत्रह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के दो सौ पैंसठ जिलों में bihar में सबसे ज्यादा बाल विवाह रोके गए हैं। अब नागरिक समाज संगठनों के गठबंधन के मुताबिक इस दौरान bihar में तकरीबन अगर कहा जाए तो कहा गया है कि उनसठ हजार है ना, ये इतने जो है बाल विवाह रोके गए हैं। ये बड़ा आंकड़ा अपने आप में है। इनमें से अगर लड़कियों की संख्या देखेंगे तो तकरीबन कहा गया है कि साठ प्रतिशत जो है गर्ल ऐसी रही है, गर्ल चाइल्ड, जिनकी उम्र जो है वह पंद्रह से अठारह साल की बीच में रहा है। ठीक है, ये सब आंकड़ा थोड़ा बहुत ध्यान रखिए, क्योंकि bihar में अब जो स्टेटमेंट वाला प्रश्न आने लगा है तो थोड़ा ऐसा पूछा जा सकता है।
इसके अलावा बाकी राज्यों से भी तुलना कर लीजिए इस रिपोर्ट में। इसके अलावा रिपोर्ट में कहा गया कि जैसे वेस्ट बंगाल हो गया, लिख दूं क्या यहाँ पर वेस्ट बंगाल को लेकर के भी चर्चा किया गया है। फिर bihar का जो पड़ोसी राज्य है उत्तर प्रदेश, इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो झारखंड का भी चर्चा है। तो ये सब जो है यहाँ भी बाल विवाह जो है काफी रोके गए हैं। ये दो तीन राज्यों का आप नाम ले लीजिएगा, अगर स्टेटमेंट पाए तो ध्यान रखना। चलिए अब चलते हैं आज के आखिरी प्रश्न, दसवें प्रश्न के तरफ। इलेक्शन कमीशन के विषय में पूछा गया है, चुनाव आयोग ने किन्हें हाल ही में गृह विभाग का अपर मुख्य सचिव नियुक्त किया है, है ना। तो चुनाव जब होता है ना तो चुनाव आयोग एक्टिव हो जाती है और चुनाव आयोग को लगता है कि कहीं से ऑफिसर को वहां से हटा करके ट्रांसफर करना है, पोस्टिंग करना है, तो उस वक्त वो कर सकती है। राज्य सरकार से उनके नाम की अनुशंसा की जाती है और फिर ऐसा होता है। देखिए आई ए एस अधिकारी हैं प्रत्यय अमृत, तो प्रत्यय अमृत bihar के गोपालगंज जिले के रहने वाले हैं। जवाब यहाँ पर प्रत्यय अमृत है, ध्यान रखिएगा, bihar के गोपालगंज जिले से। और इनके विषय में कुछ जान लीजिए। जब इस तरह की चीजें आती है तो जाहिर सी बात है ये आई ए एस ऑफिसर हैं और मेरे ख्याल से ये उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के आई ए एस ऑफिसर हैं, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के आई ए एस ऑफिसर इन्हें ये हैं और यह bihar के गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव बनाए गए हैं। इतनी चीजें आपको ध्यान रखना है इलेक्शन कमीशन के द्वारा। चलिए अब आज का जो प्रश्न आप लोग के लिए है, आखिरी में जो मैं एक प्रश्न दिया करता हूं जिसका जवाब आप लोग मुझे देते हैं, वो प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से कौन bihar आने वाला पहला अंग्रेज यात्री था? अगेन यह bpsc में आ चुका है। तो जरा देखिए कि कितने लोग जो है bpsc के पी वाई क्यू को देखते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखते हैं, जरा इससे टेस्ट हो जाएगा। जवाब दीजिए। पिछले जवाब जो आप लोग दे रहे हैं मैं लगातार देखता रहता हूं, बहुत सारे लोग जो है सही जवाब दे रहे हैं। मैंने कल पूछा था कि bihar के प्रथम मुख्यमंत्री कौन रहे, श्री कृष्ण सिंह जी का जवाब आप लोगों ने, अधिकांशतः लोगों ने लिखा था, वो सही जवाब था, ठीक है। तो आप लोग बधाई के पात्र हैं, अच्छा चल रहा है तैयारी। यहाँ चार जो ये हैं, जरा इस चार में से बताइए कि कौन सही है और कौन जो है वह गलत है, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर को यहीं पर खत्म करते हैं और आप लोग क्या कीजिए, यदि अभी तक संस्कृति pcs चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो यथाशीघ्र सब्सक्राइब कर लीजिए। और दूसरी बात क्या है, आपके लिए जो सबसे अहम चीज यहाँ पर था, मैंने ऑफर के विषय में शुरुआत में भी कहा था, तो ऑफर के विषय में फिर से एक बार देख लीजिए। अगर आपको जरूरी है तो अभी बहुत डिस्काउंट मिल रहा है, आप कोर्स परचेज कर सकते हैं अपने मुता, मन मुताबिक कोई भी कोर्स। अपने दोस्तों के साथ लेक्चर को शेयर किया कीजिए ताकि उन तक पता चल जाए कि bpsc का current affairs उन्हें एक जगह मिल जाएगा, ठीक है। आज के लेक्चर में इतना ही। अपना बेहद ख्याल रखिए, बहुत बहुत शुक्रिया।